narendra modi ने तीसरी बार प्रधानमंत्री पद की शपथ ले ली है, लेकिन शपथ ग्रहण समारोह में अजित पवार गुट से कोई भी नेता शामिल नहीं हुआ। दरअसल NDA ने अजित गुट से प्रफुल्ल पटेल को राज्य मंत्री पद का ऑफर दिया था, लेकिन वह कैबिनेट मंत्री के पद पर अड़े हुए थे और इसे लेकर अजीत गुट की नाराजगी जाहिर थी। लेकिन अब शिंदे गुट की शिवसेना में भी बगावत के सुर दिखाई दे रहे हैं। शिंदे गुट की शिवसेना के खाते में एक भी मंत्री पद नहीं आया है, जिसे लेकर वह नाराज बताए जा रहे हैं। और नाराजगी की गूंज केंद्र में ही नहीं बल्कि महाराष्ट्र तक सुनाई दे रही है। महाराष्ट्र की सत्ता महायुति गठबंधन के हाथ में है। ऐसे में NCP अजीत गुट और शिंदे गुट की शिवसेना अगर NDA से दूरी साध लेते हैं तो महाराष्ट्र सरकार बड़े संकट में आ जाएगी। तो वहीं विभागों के बंटवारे को लेकर खींचतान भी अभी भी जारी है। एक तरफ जहां टीडीपी और जेडीयू की मांगों ने बीजेपी की चिंता बढ़ा रखी है, तो वहीं अब उद्धव गुट की शिवसेना ने बड़ा दावा किया है। शिवसेना उद्धव गुट का कहना है कि टीडीपी ने अपने लिए लोकसभा के स्पीकर पद की मांग की है। इसके साथ ही टीडीपी ने बीजेपी के सामने एक और बड़ी शर्त रख दी है। टीडीपी ने अमित शाह को गृह मंत्री नहीं बनाने की मांग की है, क्योंकि उसे डर है कि अमित शाह अपना पुराना खेल शुरू कर देंगे और संसद में टीडीपी को खत्म कर देंगे। तो यही डर बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को भी है। इसलिए दोनों ने लोकसभा का स्पीकर पद NDA के नेता को देने की मांग की है, जिसके बाद चर्चाएं यह चल रही है कि NDA सरकार तो बन गई है, लेकिन सहयोगी दल ही आपस में सहज नजर नहीं आ रहे। ऐसे में यह सरकार कितने दिनों तक चल पाएगी, ये अभी का सबसे बड़ा सवाल बन रहा है।
Audio Jungle. Audio Jungle.